Welcome back my YouTube channel Agri icon में आप लोगों का एक बार पुनः स्वागत है। आज एग्रीकल्चर की क्लास नंबर आठ, जिसमें हम आपको 50 क्वेश्चन कराते कराएँगे तो अपने क्वेश्चनों को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा, क्यारी तैयार करने में मिट्टी पलटने वाली युक्ति का उपयोग किया किस लिए किया जाता है? तो क्यारी तैयार करने के लिए मिट्टी पलटने वाली युक्ति का प्रयोग जड़ क्षेत्र के नीचे कठोर ढेले फोड़ने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सी फसल गेहूँ के साथ मिश्रित फसल के रूप में नहीं उगाई जाती है? तो मूंग, मूंग गेहूँ के साथ मिश्रित फसल में नहीं उगाई जाती है। वहीं चना, सरसों और सनई को गेहूँ के साथ मिश्रित फसल में बो दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस प्रणाली के उच्चतर जल बचत क्षमता है? तो टपकन सिंचाई की उच्चतर जल बचत क्षमता है। अगला क्वेश्चन, पीएच का पा, पारास है तो पीएच का परास जीरो से चौदह होता है। सात से नीचे वाली भूमियां अम्लीय होती हैं व साढ़े सात या सात से ऊपर वाली भूमियां क्षारीय होती हैं। पीएच पैमाने की खोज सोरेनसन ने की थी। अगला है, मनुष्य में त्वचा की एलर्जी के लिए उत्तरदायी खरपतवार है। तो मनुष्य में त्वचा की एलर्जी के लिए उत्तरदायी खरपतवार हो जाएगा पार्थेनियम हिस्ट्रोफोरस। क्या हो जाएगा? पार्थेनियम हिस्ट्रोफोरस। वहीं चीनोपोडियम एल्बम ये बथुआ का है, जो चीनोपोडियम यहाँ एल्बम दिया हुआ है इसका बथुआ का वैज्ञानिक नाम है। वहीं फ्लेरिस माइनर ये गेहूं का नकलची खरपतवार, इसे गेहूं का मामा या गुल्ली डंडा कहते हैं। इसका टेस्ट वेट दो ग्राम होता है। वहीं अबुना फटुआ ये जई का वैज्ञानिक नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरसों पर आक्रमण करने वाले माहू का नियंत्रण किसके छिड़काव से होता है? तो सरसों पर आक्रमण करने वाले माहू का नियंत्रण डाइमेथोएट के छिड़काव से होता है। माहू का सबसे ज़्यादा प्रकोप जो सरसों लेट बोई जाती है उसमें लगता है, इसका प्रकोप दिसंबर से फरवरी माह के मध्य ज़्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कि, किसान सामान्यतः कितनी शक्ति के ट्रैक्टरों का उपयोग करते हैं? तो किसान सामान्यतः 25 से 40 एचपी यानी अश्व शक्ति का ट्रैक्टरों का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में कपास का सबसे अधिक उत्पादन होता है? तो महाराष्ट्र में कपास का सबसे अधिक उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सा एवं शर्करा का स्रोत है? तो चुकंदर और गन्ना शर्करा का स्रोत है। अगला है, बढ़ते हुए आकार के क्रम में व्यवस्थित मृदा कण की श्रृंखला इनमें से कौन सी है? तो बढ़ते हुए आकार में व्यवस्थित मृदा की श्रृंखला मृतिका तलछट बलुआ हो जाएगी। क्या हो जाएगी? मृतिका तलछट बलुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी गेहूँ की किस्में हैं? तो सोनालिका और एच डी तेईस उनतीस ये गेहूँ की किस्में हैं। क्या हो जाएंगी? गेहूँ की किस्में हैं। अगला है, अतिरिक्त जल हटाने की प्राथमिक उपाय साधन है, तो ये हो जाएगा जल निकासी। क्या हो जाएगा? जल निकासी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसे कोशिका का शक्ति स्रोत या पावर हाउस कहा जाता है, किसे कोशिका का शक्ति स्रोत या पावर हाउस कहा जाता है? तो वो हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या हो जाएगा? यानी कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। अगला क्वेश्चन, मिट्टी में पोषक तत्वों का स्तर बढ़ाने के लिए श्रेष्ठ फसल क्रम है? तो मूंगफली और गेहूं। क्या हो जाएगी? मूंगफली और गेहूं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मृदा की नमी को नापने का उपकरण है? तो मृदा की नमी को नापने का उपकरण हो जाएगा टेंसियोमीटर और न्यूट्रॉन प्रोब। क्या हो जाएगा? टेंसियोमीटर और न्यूट्रॉन प्रोब। अगला क्वेश्चन हमारा है, सर्वाधिक उत्पादक मृदाओं का पीएच परास होता है। तो जो सर्वाधिक उत्पादक मृदाएं होती हैं उनका पीएच परास छः से आठ के बीच में होता है, यानी छः से आठ पीएच वाली मृदाओं में लगभग सभी प्रकार की फसलों का उत्पादन किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा सी फोर पौधा है? मतलब निम्न में कौन सा सी फोर पौधा है? तो गन्ना सी फोर पौधा हो जाएगा, बाद बाकी गेहूं, भिंडी, आम ये सब सी थ्री प्लांट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध शुष्क वायु प्रमुखता किससे निर्मित होती है? तो शुद्ध शुष्क वायु मुख्यतः नाइट्रोजन से निर्मित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नील हरित शैवाल और क्या कहलाते हैं? यानी जो नील हरित शैवाल होता है उसे और क्या कहते हैं? तो नील हरित शैवाल को साइनोबैक्टीरिया भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीन सौ उन्यासी, निम्नलिखित में से कौन सा माइकोराइजल जैव उर्वरक है? तो ये हो जाएगा वी ए एम। क्या हो जाएगा? वी ए एम। ये माइकोराइजल जैव उर्वरक है। अगला क्वेश्चन हमारा बढ़िया क्वेश्चन है, क्षारीय मृदा को क्या मिलाकर सुधारा जा सकता है? तो क्षारीय मृदा को जिप्सम मिलाकर सुधारा जा सकता है। क्या मिलाकर? जिप्सम। वहीं अम्लीय मृदा को सुधारने के लिए हम चूना का प्रयोग कर सकते हैं। किसका? चूना का। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी कमी से दुग्ध ज्वर होता है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पशुपालन में बार बार आता है कि निम्न में किसकी कमी से दुग्ध ज्वर होता है? तो जो दुग्ध ज्वर होता है वो कैल्शियम तत्व की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान यानी इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? तो स्थित है दिल्ली में। कहाँ स्थित है? दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्मीकल्चर किसका पालन है? तो वर्मीकल्चर केंचुए का पालन है। किसका है? केंचुए का पालन। अगला है, दलहन और तिलहन दोनों के लिए किस फसल का उपयोग होता है? तो दलहन और तिलहन दोनों के लिए सोयाबीन का प्रयोग होता है। सोयाबीन में प्रोटीन 40 से 42 परसेंट, कितनी? 40 से लगभग 42 परसेंट, इसमें तेल की मात्रा लगभग 20 से 22 परसेंट। वहीं ये मध्य प्रदेश राज्य में सबसे अधिक उगाया जाता है और इसका वैज्ञानिक नाम ग्लाइसिन मैक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ग्लाइसिन मैक्स हो जाएगा। अगला है हमारा क्वेश्चन, एजोटोबैक्टर तथा एजोस्पिरिलम द्वारा अनाजों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहलाता है। तो ये कहलाता है असहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण। क्या कहलाता है? असहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण।
अगला क्वेश्चन हमारा है, एक हेक्टेयर क्षेत्र में वास्तविक आलू की बीज दर क्या होनी चाहिए? यानी टीपीएस आलू की, टीपीएस मतलब ट्रो पोटैटो सीड की एक हेक्टेयर में कितनी बीज की आवश्यकता होती है? तो वो होती है सौ ग्राम। कितने? सौ ग्राम की बीज की आवश्यकता होती है। अगला है, मूंगफली में क्रमशः तेल व प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है। तो मूंगफली में पैंतालीस प्रतिशत तेल व छब्बीस परसेंट प्रोटीन पाई जाती है। अगला है, कपास के बीजों से रुई हटाने के लिए प्रयोग करते हैं, तो वो करते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कपास के बीजों से रुई हटाने के लिए प्रयोग करते हैं, तो कपास के बीजों से रुई हटाने के लिए सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग करते हैं। अगला है, कॉटन सीड के बीज में तेल की मात्रा होती है, तो कॉटन सीड के बीज में लगभग पच्चीस, पंद्रह से पच्चीस परसेंट तेल की मात्रा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कपास की खेती है तो कौन सी मृदा उपयुक्त है? तो कपास की खेती है तो काली मृदा उपयुक्त है। कौन सी मृदा? काली मृदा उपयुक्त है। कपास सबसे अधिक उत्पादन महाराष्ट्र राज्य में होता है। अगला क्वेश्चन हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन सौ बानवे कि टर्मिनेटर तकनीक का उपयोग किस फसल में किया जाता है? तो टर्मिनेटर तकनीक का उपयोग कपास की फसल में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कपास के रेशे को कहा जाता है, तो कपास के रेशे को लिंट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लिंट। अगला है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि कपास के रेशे को क्या कहा जाता है? लिंट कहा जाता है। अगला है, कपास किस कुल से संबंध रखता है? तो कपास मालवेसी कुल का पौधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कपास के लीफ कर्ल वायरस रोग का वाहक होता है, तो कपास के लीफ कर्ल रोग का वाहक सफ़ेद मक्खी होती है। अगला है, सीड वाक फल है, तो सीड वाक फल अलसी का हो जाएगा। किसका हो जाएगा? अलसी का। नेक्स्ट क्वेश्चन, देसी कपास में गुणसूत्रों की संख्या होती है, तो देसी कपास में गुणसूत्रों की संख्या होती है छब्बीस। कितनी होती है? छब्बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, कपास के रेशे में सेलुलोज की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? तो कपास के रेशे में सेल्यूलोज की मात्रा 90 परसेंट होती है। कितने परसेंट? नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट। अगला है, सफ़ेद सोना के नाम से किसे जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीन सौ इक्यानवे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि सफ़ेद सोना के नाम से किसे जाना जाता है? तो कपास को सफ़ेद। अगला हमारा क्वेश्चन है, कपास के रेशे की लंबाई मापने वाला यंत्र है, तो कपास के रेशे की लंबाई मापने वाला यंत्र फाइब्रोग्राम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फाइब्रोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किस फसल में सर्वाधिक कीटनाशी उपयोग में लाया जाता है? तो भारत की कपास जो फसल होती है उसमें सर्वाधिक कीटनाशी का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वप्रथम बीटी कपास उगाने की मंजूरी किस वर्ष दी गई थी? तो भारत में सर्वप्रथम सन 2000 में बी 2002 में बीटी कपास उगाने की मंजूरी दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दीप्तकालिता के अनुसार कपास किस प्रकार की फसल है? तो वो हो जाएगी S D P, short day plant. क्या हो जाएगी? Short day plant. दीप्तकालिता के आधार पर कपास शॉर्ट डे प्लांट है। अगला है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 404, बीटी कपास में बीज दर कितने लेते हैं? यानी बीटी कपास की बीज दर कितनी हो जाएगी? तो वो हो जाएगी एक से डेढ़ के जी। क्या हो जाएगी? एक से डेढ़ के जी।
अगला हमारा क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 405 कि कपास में किंकल लीफ होता है, किंकल लीक होता है, तो किंकल लीफ मैंगनीज की अधिकता से होता है। किसकी अधिकता से? मैंगनीज की अधिकता से। नेक्स्ट क्वेश्चन, कपास में शीर्ष भाग हटाने की प्रक्रिया कहलाती है। तो कपास में शीर्ष भाग जो हटाया जाता है उसे टॉपिंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टॉपिंग। अगला है, कपास अनुसंधान केंद्र स्थित है। तो कपास अनुसंधान केंद्र महाराष्ट्र राज्य में स्थित हुआ है। अगला है, जूट में रेटिंग के लिए उपयुक्त तापमान है। तो जूट में जो रेटिंग होती है उसके लिए उपयुक्त तापमान 34 डिग्री सेल्सियस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कपास में रेशे की परिपक्वता की जांच किससे की जाती है? क्वेश्चन नंबर 409 कि कपास में रेशे की परिपक्वता की जांच किससे की जाती है? तो की जाती है एरियालोमीटर से, एरियालोमीटर से।